हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अंजलि और welcome है आप सबका मेरे चैनल में। फ्रेंड्स, आज मैं कोई रेसिपी की वीडियो आपके साथ नहीं शेयर करने वाली हूं। आज मैं बहुत ही अच्छी चीज़ आपके साथ शेयर करने वाली हूं, बहुत अच्छी टिप्स लेके आई हूं जो कि आप इसे बेहद पसंद करेंगे। तो बाहर से अगर आप फेस वॉश वगैरह लेते हैं तो इसे एक बार देखने के बाद आप बाहर से लेना बंद कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए, मैं होममेड फेस वॉश बना रही हूँ जो कि हम सुबह शाम यूज करते हैं घर में। तो यहाँ पे मैंने फेस वॉश बनाने के लिए एकदम फ्रेश ताजे neem ke patte लिए हैं। neem ke पत्तों में तो बहुत सारी बीमारी बीमारियों से लड़ने का ताकत होता है और बहुत सारे इसमें विटामिन्स होते हैं। एंटी फंगल एंड एंटीवायरल गुण बहुत ज़्यादा मतलब मात्रा में मौजूद होते हैं इसमें, और इसमें अनेक प्रकार के विटामिन्स मिनरल्स भी पाए जाते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है neem के पत्ता। तो साथ ही साथ में यहाँ जो neem का पत्ता हमने लिया है तो आप देख सकते हैं एकदम फ्रेश है। तो इसको मैं डंठल से अलग कर रही हूँ। अलग करने के बाद इसे मैं अच्छे से वॉश करूँगी। और यहाँ पे हमने लिया है एलोवेरा। एलोवेरा तो आप मोस्टली मुझे लग रहा है सभी के घर पे मौजूद होता होगा गमले में। मैंने अभी फ्रेश ताज़ा ही तोड़ा है इसे अपने गमले से। एलोवेरा में vitamin A, C, E, folic acid, B one, B two, B three, B six भी पाया जाता है। तो ये बहुत ही अच्छा होता है और बहुत सारे इसमें मिनरल्स विटामिन्स होते हैं। तो एलोवेरा को आप हर तरह से हर चीज़ में यूज़ कर सकते हैं। बहुत लोग इसे सुबह सुबह खाली पेट यूज़ भी करते हैं। स्किन वगैरह के लिए बहुत ही अच्छी टिप्स है ये और आप ज़रूर फॉलो करिएगा इसे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए एलोवेरा को हमने कुछ इस तरीके से काट लिया है। जो बीच वाला पार्ट है वाइट वाला, उसे निकालना है। निकालने के बाद उसे छोटे छोटे भुजिया में उसे काट लेना है। बहुत ही मतलब लसलसा होता है, बहुत ही ज़्यादा होता है, तो संभाल के चाकू चलाइएगा कि हाथों पे ना लगे। तो यहाँ मैं इसके टुकड़े कर ली हूँ। आइए चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो ये जो होममेड में फेस वॉश बना रही हूँ फ्रेंड्स, इसे आप बच्चों का भी फेस वॉश कर सकते हैं, अपना खुद का भी कर सकते हैं। दिन में दो से तीन बार करिए। तिल मुहासे बिल्कुल भी आपके फेस पे नहीं होने वाले हैं। पत्तों को, neem ke पत्तों को अच्छे से धो लेना। इसमें डस्ट वगैरह बहुत ज़्यादा होता है क्योंकि ये खुले में होता है और ऊंचाइयों पे होता है। तो यहाँ मैंने तीन से चार पानी पत्तों को वॉश कर लिया है। मैंने यहाँ रेगुलर मिक्सी जार का यूज किया है। जहाँ तक मैं आपको बता दूं, जिस ही मिक्सी जार में या सिलवट्टे पर अगर आप इस neem ke patte को पीसते हैं तो उस पर तुरंत कोई ऐसी चीज़ ना पीसिएगा जिसको आपको खाना हो, क्योंकि कड़वाहट बहुत ही ज़्यादा इसमें होता है। तो थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे पीस लेंगे। एकदम बारीक सा पीस लीजिएगा इसे। पीसने के बाद यहाँ पे इसमें वह भी दरदरा दरदरा बहुत सारे कड़ हैं, तो इसको हम पहले इकट्ठा कर लेते हैं।
तो मैंने मिक्सी बाउल में पीसा है। अब इसको हम निकालने के बाद मिक्सी बाउल में कोई हरे पत्ता, जैसे कि लौकी वगैरह का पत्ता पीस दीजिएगा, जो भी आपके पास घास वगैरह अगल बगल है पीस देंगे तो कड़वाहट निकल जाएगा। तो ये चीज़ ज़रूर करिएगा, भूल से भी धो के नहीं रखिएगा, नहीं तो आपकी जो भी चीज़ें आप बनाएंगे वो कड़वा हो जाएगा। एक रुमाल लेना है, कॉटन का कोई सा भी रुमाल चलेगा। तो उसमें इसमें बनाए हुए neem के पत्तों का पेस्ट जो है उसे ऐड कर देना और उसे अच्छे से छान लेना है। छानने पे देखिए कुछ इस तरह से गाढ़ा गाढ़ा सा यहाँ पे पल्प निकल रहा है। थोड़ा सा हाथों से पुश करेंगे इजली निकल जाएगा। देखिए एकदम फ्रेश है, कोई भी इसमें मिलावट नहीं है, आप देख सकते हैं। तो क्या ये आपके फेस को कोई भी नुकसान पहुंचा सकता है? बिल्कुल नहीं। तो अच्छे से इसे निचोड़ लेना है फ्रेंड्स, और निचोड़ने के बाद जो जूस इसका है इसे रख देते हैं और जो ऊपर का जो पार्ट है उसे साइड कर देते हैं। इसे अच्छे से फेंट लेना है। तो देखिए कितना गाढ़ा neem का यहाँ पे जूस निकला है। एलोवेरा जो है उसे हाथों से ही मसल लेंगे क्योंकि इसके टुकड़े जो है बड़े-बड़े से हैं और दोनों चीज़ें एकदम फ्रेश है और कोई भी इसमें मिलावट नहीं है। तो जो मैं फेस वॉश बना रही हूँ आपको बाहर से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं है। एक बार इसे आप बनाएंगे तो 15 से 20 दिन आपका चलेगा। तो ये देखिए यहाँ पे मैं गर्म पानी में एक बड़ा सा पतीला रखी हूँ, उसमें हम बनाए हुए neem के पत्तों का पेस्ट ऐड कर दिए हैं और इसे उबलते हुए पानी में रखना है। बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, कंटिन्यू इसे चलाते रहना, नहीं तो ये ठीक हो जाएगा। इसमें हम एलोवेरा को ऐड कर दिए हैं। आप चाहें तो एलोवेरा को neem के पत्तों के साथ भी पीस सकते हैं, लेकिन मैं अलग-अलग दोनों को रखी थी तो इसमें कोई इश्यू नहीं है। तो देखिए ये थोड़ा-थोड़ा सा ठीक हो गया है। तो इसे थोड़ा सा ज़्यादा ठीक करना है तो इसमें मैं ऐड करने जा रही हूँ फ्रेंड्स थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर। देखिए बहुत ही मामूली सा, बहुत ही थोड़ा सा इसको पानी डाल के घोल लेंगे, घोल के इसमें डाल देंगे ताकि इसमें थोड़ा सा थिकनेस आ जाए। अगर विटामिन ई की गोलियां कैप्सूल आपके पास हो हरी वाली तो उसे 1 से 2 ज़रूर डाल दीजिएगा। इससे क्या होगा, चेहरे में शाइनिंग आएगा। तो यहाँ पे इसे अच्छे से हम मिक्स कर रहे हैं। पानी नीचे अच्छे से गर्म भी हो गया है और इसमें भी स्टीम आना स्टार्ट हो गया है। तो देखिए ये कितना गाढ़ा हो गया है। तो आप ये सोच रहे होंगे फ्रेंड्स कि इसे फेस वॉश कैसे किया जा सकता है। मैं आपको बता रही हूँ, इसे कटोरी में निकाल लेना है तुरंत। निकालने के बाद 2 मिनट वेट करिएगा, थोड़ा सा स्टीम इसका निकल जाएगा। तो इसमें जो भी आप डेली यूज़ में शैम्पू यूज़ करते हैं तो उस शैम्पू को दो से चार बूंद इसके अंदर ऐड कर दीजिएगा, जिससे कि क्या होगा, बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आएगी और झाग आएगा। इसके लिए तो एक अलग सा लिक्विड आता है, तो हमारे पास नहीं है, तो मैं बिल्कुल होममेड आपको फेस वॉश बता रही हूँ। बहुत ही इजी तरीके से घर पे बना के आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने शैम्पू इसमें डाला है, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। जो आप रेगुलर यूज़ करते हैं उसे भी डाल सकते हैं, या फिर साबुन को भी थोड़ा सा घिस के डाल सकते हैं। मैं आपको हाथों पे लगा के भी दिखा देती हूँ। थोड़ा सा पानी ले लीजिए, थोड़ा सा फेस वॉश ले लीजिए यहाँ पे, और इस दोनों हाथों की हथेलियों पे रख के इस तरह से देखिए कितना ही बढ़िया सा यहाँ पे झाग हो रहा है। तो आप आसानी से इसे फेस को वॉश कर सकते हैं, बिल्कुल भी तेल मुहासे आपके फेस पे नहीं होंगे। तो अच्छा लगा हो तो मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा।